चंडीगढ़, हरियाणा के सीएम नायब सिंह सैनी का कहना है, विदेश धरती पर आरक्षण विरोधी बयान देने वाले राहुल गांधी दो तीन दिन के राजनीतिक दौरे पर हरियाणा आ रहे हैं। हरियाणा एक अच्छी जगह है। पिछले दस सालों से बीजेपी सरकार ने हरियाणा का चहुंमुखी विकास किया है, इसलिए उन्हें यहां आकर घूमना फिरना चाहिए। हरियाणा का युवा उनसे पूछेगा कि वह हुड्डा के समय हुए खारची-पर्ची पर चुप क्यों है। शासन हरियाणा के दलित तो पूछेंगे कि आरक्षण का विरोध करने के बाद वह कौन सा मुंह लेकर हरियाणा आए हैं। राहुल गांधी को इन सभी सवालों का जवाब देना चाहिए।
अब अचानक खबर आई है कि विदेशी धरती पर आरक्षण विरोधी बयान देने वाले राहुल गांधी दो तीन दिन के राजनीतिक पर्यटन पर हरियाणा आ रहे हैं। हरियाणा अच्छी जगह है। पिछले दस साल में भाजपा की सरकार ने हरियाणा का चहु और विकास किया है, इसलिए वो यहाँ आएं, घूमें और अपना पर्यटन करें। लेकिन कुछ सवालों के जवाब हरियाणा उनसे जरूर पूछेगा। राहुल गांधी जी उसका जवाब देकर जाएं। हरियाणा का युवा पूछेगा कि हुड्डा के राज में खर्ची पर्ची पर वो चुप्पी क्यों रखे हैं। हरियाणा का दलित पूछेगा कि आरक्षण का विरोध करने के बाद वह किस मुंह से हरियाणा आए हैं। हरियाणा का किसान पूछेगा कि किसान की जमीन लूटकर दामाद जी को देने के बाद भी वह किस मुंह से किसानों की बात करते हैं। हरियाणा की माताएं बहनें पूछेंगी, हिमाचल महिलाओं से किए वादों पर धोखा देने के बाद वह हिमाचल क्यों नहीं जाते। ये कुछ क्वेश्चन हमारे हैं जो हरियाणा के लोग पूछना चाहते हैं। अ, मुझे ये अ, अवश्य राहुल गांधी इनका जवाब दे करके जाएंगे।